Audio Jungle.
आदमखोर हुआ जामगढ़ भगदोई का एक बाघ। 12 साल के मासूम बच्चे का टाइगर ने किया शिकार। ग्राम भगदोई निवासी सीताराम 12 वर्षीय बालक को घर के पास से उठाकर ले गया बाघ। जंगल में छत विक्षित हालत में टुकड़ों में मिला बालक का शव। वन विभाग और स्थानीय पुलिस मौके पर पहुँची। सिंगौरी अभ्यारण्य क्षेत्र से लगा हुआ ग्राम भगदोई आसपास के ग्रामीणों में दहशत का माहौल। महाशक्ति औषधालय दर्द की बेजोड़ दवा। महाशक्तिवान तेल जोड़ों का दर्द, घुटनों का दर्द, कमर दर्द, पीठ का दर्द, बिच्छू का दर्द पर तुरंत राहत। महाशक्ति औषधालय हनुमान बाग begumganj संपर्क करें सुनील शर्मा। गैरतगंज से हमारे संवाददाता मसूद पटेल की रिपोर्ट। तेंदुए ने फिर किया हमला, दो गंभीर। ग्राम अंधियारी में सुबह नौ बजे की घटना। थ्रेसर चलाने गए थे किसान। गेहूँ की फ़सल पर बैठा तेंदुए ने कर दिया हमला। ग्रामवासियों में दहशत, वन विभाग पहुँचा मौके पर, घायलों को रायसेन अस्पताल किया रेफर। वन विभाग की टीम ने ग्राम में डाला डेला, तेंदुए की सरगर्मी से तलाश। जानकारी के अनुसार ग्राम अंधियारी के पास कुछ दिनों से तेंदुए की आमद होने की सूचना प्राप्त हो रही थी। रविवार ग्राम अंधियारी निवासी राजकुमार गुजर उम्र अड़तीस बार सुबह करीब नौ बजे अपने किसी कार्य से खेत जा रहे थे, तभी झाड़ियों में छिपे हुए तेंदुए ने हमला कर दिया। हमले के बाद राजकुमार की आवाज सुनने के बाद ग्रामीण मौके मौके पर पहुँचे, इकट्ठे हो गए एवं तेंदुए के चुंगल से राजकुमार को बामुश्किल से बचाया। इस बचाव कार्य में ग्राम के ही ब्रजमोहन लोधी 22 वर्ष को गंभीर चोट आई।
आ गया उसने पकड़ लिया राजकुमार को।
कहाँ जा रहे थे आप लोग?
सर थ्रेसर है।
अच्छा गाँव से कितने दूर आया तेंदुआ?
गाँव से पास में ही तो गाँव के।
अच्छा।
हाँ आधा किलोमीटर के।
तो।
खजुराहो से हमारे संवाददाता किशोरी श्रीवास की रिपोर्ट। विश्व प्रसिद्ध नगरी खजुराहो में देश विदेश से सैलानी आते रहते हैं। खजुराहो में ही शिव सागर तालाब है, पर उसमें फैली गंदगी और उसके चारों तरफ गंदगी का ये आलम है जिससे तालाब का पानी गंदा हो रहा है। तालाब की साफ सफाई का पैसा आता है पर जाता कहाँ है ये आज तक समझ में नहीं आया। कागजों में खर्च होता है और बाकी का गोलमाल कर दिया जाता है।
ये कि खजुराहो के तालाब में इतनी गंदगी क्यों है?
क्योंकि यहाँ का जो आर्कियोलॉजिकल के ऑफिसर हैं, जितने भी आते हैं, वो खजुराहो के नाम से केवल चंदा वसूली करना चाहते हैं, बाकी काम नहीं कराना चाहते हैं।
दिया है।
नहीं जी, नगर पालिका इसके लिए ज़िम्मेदार नहीं है, इसके लिए आर्कियोलॉजिकल डिपार्टमेंट ज़िम्मेदार है, जिसके सीए जो हैं वो इसकी सफ़ाई के लिए कुछ भी नहीं करते हैं। अभी ये वो शिवरात्रि के टाइम पे नगर पालिका ने ही सफ़ाई करवाई थी, बाकी आर्कियोलॉजिकल डिपार्टमेंट में पैसा आता है सफ़ाई के लिए और वो चंदा नाम पे सब लीपा पोती।